So now some more properties of real numbers, और अगेन यहाँ पे मैं आपकी बुक ही की हेल्प ले रहा हूँ और इसके अंदर आपके पास जो पहली यानी अब जो प्रॉपर्टी हमने स्टडी करनी है वो क्या है, प्रॉपर्टीज ऑफ इनइक्वालिटीज। तो चलें इसको देख लेते हैं। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं properties of properties of inequalities inequalities जिसको आप क्या कह सकते हैं, इस बात को आप ऑर्डर प्रॉपर्टीज भी कह सकते हैं, order properties. Okay, so properties of inequalities या ऑर्डर प्रॉपर्टीज। तो यहाँ पे एक वर्ड इस्तेमाल हुआ है इनइक्वालिटीज, यानी इसका मतलब यह है कि यहाँ पे अब जो हम प्रॉपर्टीज को स्टडी करेंगे उसके अंदर हम इनइक्वालिटी का साइन इस्तेमाल करेंगे। और इनइक्वालिटी का साइन आपके पास क्या होता है, या तो आपके पास ग्रेटर सॉरी लेस देन का सिंबल होता है या ग्रेटर देन का सिंबल होता है। यानी अब जो है हम यहाँ पे जो रियल नंबर्स की प्रॉपर्टीज को स्टडी करेंगे उसमें हम ऑर्डरिंग देखेंगे, यानी हम यहाँ पे लेस देन और ग्रेटर देन का सिंबल इस्तेमाल करेंगे। ओके, तो चलें एक एक करके देख लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले जो आपके पास प्रॉपर्टी है that is known as the trichotomy property. तो चलें देख लेते हैं। सो ट्रिकोटॉमी प्रॉपर्टी, ओके, और ये प्रॉपर्टी कुछ इस तरह से डिफाइंड होती है कि for all a comma b, a comma b which belongs to real number, either a is equal to b or a is greater than b or a is less than b। Okay, अच्छा, इसका क्या मतलब हुआ ट्रिकोटॉमी ट्रिकोटॉमी प्रॉपर्टी? ये प्रॉपर्टी हमें ये बताता है कि अगर आप कोई भी दो नंबर्स लें a comma b जो कि रियल नंबर से बिलोंग करेगा, तो इनके दरमियान सिर्फ तीन ही रिलेशंस पॉसिबल हो सकते हैं। पहला तो ये है कि a या तो b के बराबर होगा, ठीक है, या ये हो सकता है कि a जो है वो ग्रेटर देन b हो, या ये हो सकता है कि a जो है वो लेस देन b हो। इसका मतलब ये है कि इन तीन में से कोई एक प्रॉपर्टी लाजमी होल्ड करेगी इन दो रियल नंबर्स के दरमियान, लेकिन एट ए टाइम ये तीनों प्रॉपर्टी होल्ड नहीं कर सकती या कोई दो property at a time hold नहीं कर सकती। यानी हम ये नहीं कह सकते कि अगर आपके पास दो नंबर्स हैं ए और बी, हम ये भी कह दें लेट से कि ए बी के इक्वल भी है और ए बी से बड़ा भी है, सो ये कभी भी पॉसिबल नहीं हो सकता। ओके, सो इसका मतलब ट्रिकोटॉमी प्रॉपर्टी में किसी भी दो नंबर्स के दरमियान इन तीन रिलेशंस में से कोई एक रिलेशन लाजमी होल्ड करता है, that is known as the trichotomy property. अच्छा, इसके बाद है आपके पास Transitive property.
So transitive property, transitive property और ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी कुछ इस तरह से है, इसको मैं प्रॉपर तरीके से लिख लेता हूं कि for all a comma b comma c which belongs to real number, दो पॉसिबिलिटीज हैं। या तो हम कह सकते हैं कि a जो है ग्रेटर देन b है एंड b जो है वो ग्रेटर देन c है। सो, इसका मतलब ये है कि a जो है वो c से बड़ा होगा। ये पहली बात हो गई, दूसरी भी लिख लेते हैं। और दूसरी प्रॉपर्टी ये है कि अगर a यानी if a is less than b and b is also less than c, so this implies a is less than c। So इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि अगर यहाँ पे पहली बात अगर हम देखें कि अगर a b से बड़ा है, if a is greater than b and b is greater than c, so definitely a is greater than c। क्यों? क्योंकि a b से बड़ा है और b c से बड़ा है। सो, b जो है वो c से बड़ा है और a जो है वो b से बड़ा है, सो डेफिनेटली a जो है वो c से बड़ा भी होगा। ओके, और सेकेंड पार्ट में ये कह रहे हैं कि अगर a जो है वो लेस देन b हो और b जो है वो लेस देन c हो, सो डेफिनेटली a जो है वो लेस देन c भी होगा, क्योंकि a जो है वो b से छोटा है सेकेंड केस के अंदर और c जो है वो b से भी बड़ा है, सो डेफिनेटली c जो है वो a से बड़ा होगा। This is transitive property. Again these properties are very much obvious. So एक और देख लेते हैं इसकी property which is known as the additive property. Additive property, so additive property आपके पास ये है कि अगर आपके पास, इसके भी दो पार्ट्स हैं, यानी एक पार्ट्स के दो सब पार्ट्स हैं। पहले पार्ट में आपके पास ये है कि if A is greater than B, okay, this implies A plus C is greater than B plus C। बहुत ही ज़्यादा ऑब्वियस है, इसको हम देख लेते हैं। अच्छा, सेकंड पार्ट ये है कि if A is greater than B, sorry less than B, this implies A plus C is less than B plus C। Okay, so मेरे ख्याल में इसकी कोई ज़्यादा डिस्क्रिप्शन जरूर की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही सिंपल सी बात बताई जा रही है कि अगर ए बी से बड़ा है सो डेफिनेटली दोनों साइड पे अगर कोई भी आप एक कांस्टेंट नंबर ऐड करें so A plus C will definitely be greater than B plus C। और अगर ए बी से छोटा है, सो अगर ए में आपको एक नंबर ऐड करें, वही नंबर अगर आप बी में भी ऐड करें, सो डेफिनेटली ये वाली साइड यानी ए प्लस सी वाली साइड लाजमी तौर पे छोटी भी होगी। ओके, अच्छा, इसका एक और पार्ट कुछ इस तरह से है, पार्ट बी एडिटिव प्रॉपर्टी का। इसके पार्ट वन में कुछ इस तरह से बताया जा रहा है कि if A is greater than B और and C is greater than D, यहाँ पे एक चौथा नंबर जो है वो इंट्रोड्यूस हुआ है। So this implies A plus C must be greater than B plus D। और एक और इसका सेकंड पार्ट कुछ इस तरह से है, uh, इसको आप रिवर्स कर लें, यानी if A is less than B and C is less than D, this implies A plus C should be less than B plus D। अच्छा, अब इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे इतना पार्ट आप ये कह सकते हैं कि ये आपके पास एज अ थ्योरी है और ये इसका कंक्लूजन है। तो यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि अगर ए बी से बड़ा है और सी जो है वो डी से भी बड़ा है, ठीक है, सो इसका मतलब डेफिनेटली अगर आप ए प्लस सी करेंगे this must this should always be greater than B plus D, क्योंकि ए आपके पास यहाँ बड़ा नंबर है, सी भी आपके पास बड़ा नंबर है। सो, अगर आप इन दोनों नंबर्स को ऐड करेंगे सो डेफिनेटली इनका सम इन दो छोटे नंबर से लाजमी तौर पे बड़ा होगा, यानी A plus C should be greater than B plus D. Okay, इसी तरीके से अगर ए लेस देन बी है और सी लेस देन डी है, so this implies A plus C should be less than B plus D। इसका मतलब ये है कि यहाँ पे ए जो है ये छोटा नंबर है और सी भी आपके पास छोटा नंबर है, बी आपके पास बड़ा नंबर है और डी बड़ा नंबर है। सो डेफिनेटली छोटे नंबर का सम बड़े नंबर के सम से छोटा होगा, यानी A plus B is less than B plus D. Okay.